ये जो पूरा रोमांस है ना, ये इसी पर चलता है, फीलिंग पर, इमोशन पर। मैं पूछ रहा हूँ, वो जो फीलिंग है वो आप में उस व्यक्ति से आई है या वो फीलिंग आप में पचास और जगहों से पहले ही आकर बैठी हुई थी, बस एक इंसान मिल गया, आपने ऊपर उसके ऊपर वो सारी फीलिंग्स डाल दी? कहिए तो। वरना कैसे हर लड़के को पता है कि लड़की के सामने किस तरह से सज बज के जाना और उससे कौन कौन सी बातें बोलनी है और कौन कौन से शब्द और वाक्य बोलने हैं, कैसे पता है? उसे पहले से ही पता है। और लड़की को भी पता होता है कि अगर ये मुझसे इस तरह की बातें बोल रहा है और ऐसे कर रहा है तो इसका मतलब ये मुझ में रुचि, इंटरेस्ट रखता है। ये कैसे दोनों को पहले से पता है? अगर रोमांस कोई एकदम ताज़ा खिला हुआ फूल होता तो वो तो फिर अनप्रिडिक्टेबल होता ना, उसका कोई फिर पूर्वानुमान तो नहीं लगाया जा सकता था, है ना? लेकिन आपको पहले ही पता है। उदाहरण के लिए आप मिलने जाते हो किसी से डेट वगैरह पर, आप भली बातें जानते हो कि आप कौन से कपड़े पहन के जाओगे तो सामने वाले को बिल्कुल मज़ा आ जाने वाला है। माने ये बात पहले से ही तय है ना, आपके दिमाग में पहले ही ये बात डली हुई है कि ये रोमांस वगैरह का ये मतलब होता है, ऐसे ऐसे करो तो रोमांस कहलाता है। तो ये बात तो बिल्कुल मैकेनिकल हो गई। आप पहले ही जानते हो कि ऐसी ऐसी बातें करी जाती हैं रोमांस में। मैं अभी यहाँ पे आपको दस चित्र दिखाऊं जिसमें एक स्त्री हो एक पुरुष हो, मैं आपसे पूछूं इसमें से रोमांटिक जोड़े कौन से हैं, आप क्या तत्काल बता नहीं दोगे? बता दोगे ना? आप कैसे बता दोगे? वो तो चित्र है, कैसे बता दोगे? क्योंकि आपके मन में पहले ही छवि बैठी हुई है कि इस चीज़ को रोमांस कहते हैं, तो आप उन छवियों को देखते ही बता दोगे कि ये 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 these are the romantic relationships, पहले ही बता दोगे ना। और मज़ेदार बात यह कि ये बात उन लोगों को भी पता है और इसी तरह उनका रोमांस चल रहा है। सबको पता है कि क्या करना है और ये बात बिल्कुल यांत्रिक है ना, मैकेनिकल है ना। रोमांस अपने आप में एकदम मैकेनिकल बात है, एकदम मैकेनिकल। लड़की भली भांति जानती है उसे आंखों में किस तरह काजल लगाना है, बाल कैसे बांधने हैं, कपड़े क्या पहनने हैं, तो वो जो लड़का है उसको रोमांटिक सुख मिल जाएगा। कौन सी बात बोल देनी है। मज़ेदार बात यह है कि वो इस लड़के को जो बात बोल रही है वही बात, बिल्कुल वही बात, बिल्कुल वही शब्द उसने अपने पिछले तीन लड़कों को भी बोले थे, लेकिन पेट अभी भी नहीं भरा। और वो लड़का भी जानता है कि ये बात जो मुझे बोल रही है बिल्कुल यही शब्द, बिल्कुल यही वाक्य ये पांच और को पहले बोल चुकी है। ये जानते हुए भी उसको बड़ा सुख मिल जाता है। वो कहता है हाँ मुझे तो बोला। <clears throat> ये रोमांस है।
रोमांटिक मूवीज आती हैं ना, उन रोमांटिक मूवीज में क्या जो स्क्रिप्ट राइटर है, जो डायरेक्टर है, उसको पहले से ही नहीं पता है कि ऑडियंस क्या मांग रही है? बोलिए। वही रोमांस है। हम सबके सामने, हम तीन चार पाँच साल के होते होंगे तभी से ये रोमांस की छवि हमारे दिमाग में डाल दी जाती है। छोटे छोटे बच्चों को भी तो लेकर लोग चले जाते हैं ना शादियों में। अब वहाँ पे आप दूल्हा दुल्हन का खेल देख रहे हैं और शादी वगैरह में माहौल वैसे ही जहरीला होता है, वहाँ आप देख रहे हो कि किस तरीके की लफंगई चल रही है, और बच्चा समझ जाता है अच्छा इसी को रोमांस बोलते हैं, इसी के लिए जिया जाता है, इसी के लिए मरा जाता है। हाँ, चचा की लड़की की शादी थी और उस शादी के लिए ही चचा ने ज़िंदगी भर कमाई और बचत करी थी, तो माने इसी के लिए तो जिया जाता है, इसी एक रोमांटिक पल के लिए तो जिया जाता है। आप देखिए ना, शादियों की बात चली है तो किसी भी शादी में जो कुछ हो रहा होता है, क्या पहले से नहीं पता होता कि ये होने जा रहा है? जो विवाह का उत्सव होता है, जो सेरेमनी है, उसमें सब पहले से ही पता है ना ये सब होने जा रहा है। तो ये बात तो बहुत उबाऊ होनी चाहिए, लेकिन हम फिर भी कूद कूद के जाते हैं, सच बच के जाते हैं। बात एकदम उबाऊ होनी चाहिए ना, अब ये होगा, अब ये होगा, अब ये होगा, अब ये होगा, ये होगा। वो जो दो वहाँ कुर्सियां लगाई जाती हैं उनके बैठने के लिए, उन कुर्सियों पर उनसे पहले सत्तर और जोड़े बैठ चुके हैं, और जो कपड़े इन दोनों ने पहने हैं बिल्कुल वही कपड़े पहन के बैठ चुके हैं। ये बात तो बहुत बोरिंग होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए क्या? लेकिन यही रोमांस है। मेरे पास एक इमेज है, एक दिन मेरी भी शादी होगी ना, मैं वहां ऊपर बैठूंगा, यही है रोमांस। पहले से आपके दिमाग में एक इमेज डाल दी गई है जिसको ग्लोरीफाई कर दिया गया, आपको बता दिया गया है यही जीवन का अमृत है, तुम्हें ये मिल गया तुम्हें सब कुछ मिल गया। तुम्हारी अगर बढ़िया वाली फोटो खिंच गई, दो चार दस लाख के कपड़े और गहने पहने हुए वहां ऊपर मंच पे बैठ करके, तो तुम तर गई बिटिया। वो काहे को बोर्ड में मेहनत करेगी, काहे को? वो काहे को सुबह सुबह उठ करके स्विमिंग पूल जाएगी, ठंडे पानी में कूदेगी, तकलीफ काहे को लेगी वो? वो तो तर गई, उसको पहले ही बता दिया गया है that that image is your destiny. तो रोमांस यही है, इमेजेस का पीछा, इमेजेस का पीछा। ये बहुत खौफनाक बात है, सिर्फ हंसते मत रहिए। आपको उस चीज से कुछ मिलना नहीं है, लेकिन आप में ये भावना डाल दी गई है कि अगर तुम भी अपने आप को उस इमेज में देख पाओ तो तुम्हें सुख मिल जाएगा। मिलना नहीं है, पर ये भाव डाल दिया है कि मिल जाएगा। तो एक फोटो लगी हुई है, हम्म, उसमें दो लोग हैं, समझ लीजिए, बस दोनों के सर या मुंह नहीं है, और पूरी आबादी वो जो खाली स्थान है जहां एक चेहरा नहीं है उसमें अपना चेहरा लगा के देखती है और कहती है कि अगर मैं यहाँ पे हूं तो मैं सुखी हो गया। ऐसे ही चलता है ना खेल, ऐसे ही चलता है ना, यही है। और उसके बाद हम घूमने जाएंगे, और उसके बाद हम महंगे होटल में रुकेंगे, और उसके बाद हम ये करेंगे और हम ये करेंगे। ये पहले से कैसे पता है? तुमने करा तो है नहीं, या कर चुकी हो पांच सात बार। हनीमून की बात हो रही थी। तुम्हें कैसे पता कि इसमें सुख है, बताओ तो। और सबको एक ही तरह की चीज में सुख है, ये संभव कैसे है? थोड़ा विचार करिए, थोड़ी बुद्धि लगाइए। हर लड़के को, हर लड़की को एक ही तरह की चीज में पहले से ही कैसे पता है कि सुख मिल जाना है? सुख नहीं मिलता वो भी छोटा मुद्दा है, मैं उसकी भी बात नहीं कर रहा कि नहीं मिलता है सुख। मैं तो इस मुद्दे की बात कर रहा हूं कि बेटा तुम्हें आठ, दस, बारह, चौदह साल की उम्र से पता कैसे है कि उस फोटो में, उस फ्रेम में अगर तुम्हारा चेहरा लगा होगा तो तुम्हें बहुत सुख मिल जाएगा। ये तुम्हें किसने बताया? तो मैं कह रहा हूं बहुत बड़े गुनहगार हैं वो जिन्होंने हमें ये बताया, बहुत बड़े गुनहगार। आप पूछते हो ना बार बार, सौ तरीकों से एक ही सवाल पूछते हो, आचार्य जी दुख क्यों है? दुख इसलिए है क्योंकि आपके पास सुख की झूठी छवियां हैं। आपको जो छवियां दे दी गई हैं, आप वहां सुख तलाशने टटोलने पहुंच जाते हो, वहां मिलता दुख है, इसलिए आपके पास दुख इतना है। और कोई आपसे पूछेगा कि इसमें तुम क्यों मान रहे हो कि सुख है, तो आपके पास कोई उत्तर नहीं होता है। आपके आगे एक छवि है किसी भी चीज़ की, नाच रहे हैं दो, बारिश में झूम रहे हैं, वही फिल्मी कार्यक्रम सारा ये सब है, ये सब, और आप कह रहे हो काश मुझे भी ये सब करने को मिले तो कितना सुख रहेगा। कोई आपसे पूछे कि आपको कैसे पता इसमें सुख रहेगा, तो आपके पास कोई उत्तर होगा नहीं। आप कहेंगे ये कॉमन सेंस है ना, इसमें तो सुख होता ही है, ये तो कॉमन सेंस है, ये तो होता ही है। आपको कैसे पता? कैसे पता? प्रेम है सत्य पर निछावर हो जाना और रोमांस है झूठ को जिंदगी बना लेना। अब बताओ इन दोनों में साझा क्या है?
प्रेम का मतलब होता है, जैसे आप बोलते हो फिल्मी भाषा में, दिल, जान, जिगर, किडनी, गुर्दा, सब निछावर कर दिया किस पर? किस पर? सच्चाई पर। ये प्रेम होता है। जो चीज चाहने लायक है उसको चाहा, ये प्रेम है। और रोमांस है कि ये तो छोड़ो कि वो चीज चाहने लायक है या चाहने लायक नहीं है, कोई चीज है ही नहीं फिर भी खुश हो गए। कैसे खुश हुए? ओ, ओ, बहुत मजा आ रहा है। कब तक आंख बंद करे रहोगे? जिंदगी बेरहम है। आपने आंख बंद कर रखी है, वो मौका देख के मुंह पे लात मारती है। आंख बंद थी, कुछ भी किया जा सकता है भाई। यही होता है रोमांटिक लोगों के साथ। हम्म, भला होता कि थप्पड़ पड़ता, थप्पड़ नहीं पड़ता, पटा। और बताता हूं, चूंकि वो कल्पनाएं सब प्री डिटर्मिन्ड है, पहले से ही तय है, तो इसीलिए चाहे चौदह साल वालों का रोमांस हो कि चौंतीस साल वालों का, वो लगभग एक जैसा होता है। वो एक जैसे ही, गुलाब के फूल के अलग अलग होते हैं दोनों के लिए, गुलाब के फूल अलग होते हैं, बातें भी वैसी होती हैं। मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊंगा, यही चौदह साल में बोल रहा था, यही चौंतीस साल में बोल रहा है, तुझे दिख नहीं रहा। तू एक स्क्रिप्ट पढ़ रहा है जिस स्क्रिप्ट से तुझे आज तक कुछ नहीं मिला है, और तू उसे पढ़े ही जा रहा है, तू पढ़े ही जा रहा है। और उधर वो लड़की है, उसको भी पूरा भीतर से हार्डवायर कर दिया गया है कि जैसे ही ये बात कान में पड़े, मैं तेरे बिना जी नहीं सकता, खुश हो जाना। इफ मैं तेरे बिना नहीं जी सकता जानू, देन हैप्पी। लड़की भली भांति जानती है क्या चीज उसको बोलनी है। जानू बोलो ना, दिल का हाल खोलो ना, तुम सब कुछ मुझे बता सकते हो, प्लीज बताओ ना। उधर दूसरा चल रहा प्रोग्राम, इफ बोलो ना, खोलो ना, देन एक्साइटेड। इधर हैप्पीनेस है, उधर उत्तेजना है, और दोनों जब मिलते हैं तो भारत 140 करोड़ का हो जाता है।
ये रोमांस।